Hey all, it's Btech Commerce Wallah. And यार I know मैं बहुत ज्यादा लेट हूँ hacktoberfest के ऊपर वीडियो बनाने के लिए, बट पिछली बार मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाई थी और सबको बहुत पसंद आई थी, तो मैंने सोचा इस बार भी आपको अपनी स्टाइल में सब कुछ एक्सप्लेन करता हूँ। शॉर्ट वीडियो होगी, To The Point होगी, बट नॉलेज कंप्लीट होगी। तो ये अपना चैनल है, अगर पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब ये बात शुरू कहाँ से होती है? ये शुरू होती है जब मेरे पास ये मेल आया था। मेल आया था बहुत पहले, बट मैं कुछ चीजों में बिजी था, इसलिए आज वीडियो बना रहा हूँ। आज फिफ्थ अक्टूबर है, तो इस मेल में सारी बेसिक बट इंपॉर्टेंट चीजें बताई गई थी hacktoberfest 2023 के बारे में। बट यार पहले मैं आपको hacktoberfest की वेबसाइट पर ले जाके contributor, maintainer, swags, digital reward सबके बारे में बता देता हूँ। बट उससे पहले अगर डीप में कॉन्सेप्ट समझना चाहते हो hacktoberfest का, तो ये वीडियो जाके देख लेना। पिछले साल आप लोगों ने काफी पसंद किया था इसे, और contribute कैसे करना है ये जानना चाहते हो तो इस वीडियो को जाके देख लेना। अब बात करते हैं इस बार के hacktoberfest की। स्टार्टिंग में अबाउट सेक्शन है, पुरानी वीडियोस को आप इस पर्टिकुलर लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। सो यार यहाँ पे hacktoberfest के बारे में बताया गया है। मेन कॉन्सेप्ट वही है, एक महीने का लॉन्ग इवेंट है। इसमें आपको चार पुल रिक्वेस्ट क्रिएट करने होंगे hacktoberfest लेबल वाले रिपोजिटरीज में। कहाँ पे कर सकते हैं? gitlab, github पर। कैसे करना है ये मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, उन सबकी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। contribute कैसे करना है। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, गोइंग डिजिटल फॉर रिवॉर्ड्स। हमेशा क्या होता था, हम लोग को hacktoberfest की टी शर्ट, स्टिकर्स ये सब मिलते थे। अगर आप मुझे पहले से फॉलो कर रहे हैं तो इसके ऊपर मैंने अनबॉक्सिंग वीडियोस बनाई है। इस बार क्या होगा, टी शर्ट की जगह हम लोग को डिजिटल रिवॉर्ड किट मिलेंगी। अब ऐसा क्यों हो रहा है, टी शर्ट को क्यों हटाया गया है? क्योंकि यार स्टार्टिंग के जो पहले पचास हजार कॉन्ट्रीब्यूटर होते हैं, जो contribute करते हैं, जो चार पुल रिक्वेस्ट को कंप्लीट करते हैं, उनको टी शर्ट मिलती थी। उसमें एक ऑप्शन भी था कि आप टी शर्ट की जगह पेड़ लगा सकते हैं ये वाला, बट ज्यादातर लोग टी शर्ट लेते थे स्टार्टिंग वाले। तो जो पचास हजार लोग हैं उन तक टी शर्ट को पहुंचाना डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में, ये काफी बड़ा टास्क रहता है hacktoberfest टीम के लिए, कॉस्ट के हिसाब से और वैसे भी। तो इस बार इन्होंने सोचा है कि डिजिटल रिवॉर्ड्स भेजेंगे रेदर देन टी शर्ट। और ये जो एक्सक्लूसिव डिजिटल रिवॉर्ड किट होगी ये पार्टनरशिप में होगी होलोपिन के साथ। अब यार डिजिटल रिवॉर्ड किट में होगा क्या? पहली चीज कस्टमाइज्ड बैच होगा जो आपकी पूरी जर्नी को शो करेगा hacktoberfest 2023 की। सेकेंडली यार यूनिक बैचेस और गिफ्ट्स होंगे स्पॉन्सर्स की तरफ से। स्पॉन्सर्स की लिस्ट मैं आपको अभी शो कर दूंगा। और थर्ड, आप अपने बैच को शेयर भी कर पाएंगे Holopin Hacktoberfest badge board of fame में। सो यार ये तीन इंपॉर्टेंट चीजें डिजिटल रिवॉर्ड किट में हो सकती हैं। और जैसे मैंने आपको बताया पहले एक ऑप्शन रहता था, या तो टी शर्ट ले लो या तो ये आपके बिहाफ पे ट्री प्लांट कर देंगे। बट अब क्या है, टी शर्ट वाले ऑप्शन को हटा दिया है, बट ट्री वाला ऑप्शन अभी भी है। तो उसमें क्या है, जो पहले पचास हजार लोग होंगे जो पुल रिक्वेस्ट या मर्ज रिक्वेस्ट करेंगे उनके बिहाफ पे ये ट्री को प्लांट करेंगे, ऐसा यहाँ पे मेंशन्ड है। एडवाइजरी काउंसिल क्या है, ये सारे नेम्स है, इनको आप चेकआउट कर सकते हैं, फॉलो भी कर सकते हैं लिंक्डइन पे। और नीचे फाउंडर, कॉन्ट्रीब्यूटर, सस्टेनर, पार्टनर्स, ये सारे आपको शो हो जाएंगे। पार्टनर्स बेसिकली स्पॉन्सर्स। और बाकी अगर आप इन सारे ब्रांड्स के बारे में जानना चाहते हैं, इन सारे opensource projects के बारे में जानना चाहते हैं, तो यहाँ पे क्लिक करके पढ़ सकते हैं। अगर आपको सच में opensource कंट्रीब्यूशन करना पसंद हो, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है डेवलपर के लिए, तो आप इन सारे opensource projects में भी contribute कर सकते हैं। इससे आपकी प्रोफाइल की क्रेडिबिलिटी बढ़ेगी। तो ये पहले बात हो गई अबाउट सेक्शन की। अब बात करते हैं पार्टिसिपेशन की।
अब पार्टिसिपेशन में काफी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इन सबको ध्यान से समझना। अब स्टार्टिंग में वैल्यूज क्या है, इनको आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, सिंपल सी है। पहला पॉइंट, आप रजिस्टर कर सकते हैं 26 सितंबर से लेकर 31 अक्टूबर के बीच में कभी भी। सेकंड पॉइंट, जैसे मैंने आपको बताया, आपको पूरे महीने में 26 तारीख से लेकर 31 तक चार कंट्रीब्यूशन करने होंगे, चार पुल रिक्वेस्ट करनी होंगी किसी भी ऐसी रिपोजिटरी में, किसी भी ऐसे प्रोजेक्ट में जिसमें hacktoberfest का लेबल हो, hacktoberfest का टॉपिक हो। कोई भी अगर आप रिपोजिटरी को ओपन करेंगे github पे या gitlab पे, तो उसके राइट हैंड साइड में आपको hacktoberfest का लेबल शो हो जाएगा। अगर लेबल शो होगा तभी आप उसमें contribute करेंगे, तभी वो काउंट किया जाएगा। इसमें और भी काफी कंडीशंस है, बट ये बेसिक चीज है। थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, आप contribute कर रहे हैं तो आप कंट्रीब्यूटर हैं, आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं hacktoberfest में। अब दूसरे लोग जो पार्टिसिपेट करते हैं hacktoberfest में उनको मेंटेनर कहा जाता है। आप क्या करते हैं, आप किसी रिपोजिटरी में जाके contribute करते हैं, पुल रिक्वेस्ट करते हैं, उसमें कुछ चेंजेस करते हैं, उसको बेटर करते हैं। और जो लोग अपनी रिपोजिटरी को लिस्ट करते हैं, जो लोग अपनी रिपोजिटरी में hacktoberfest का टैग लगाते हैं, जो लोग मेंटेनर्स की सारी वैल्यूज को फॉलो करके अपनी रिपोजिटरी को लिस्ट करते हैं github gitlab पर, और मेंटेनर ही आपकी पुल रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करते हैं, मर्ज करते हैं, और फिर वो पुल रिक्वेस्ट आपके अकाउंट में काउंट होती है। चार आपको करनी है तभी काउंट होगी जब मेंटेनर एक्सेप्ट करेगा उसको। फंडा सिंपल सा है, आप contribute करते हैं, मेंटेनर की रिपोजिटरी होती है, वो उसको एक्सेप्ट करता है, मर्ज करता है अपने मेन प्रोजेक्ट में, मेन रिपोजिटरी में, फिर वो काउंट होता है कंट्रीब्यूशन आपकी प्रोफाइल में। और जो पहले पचास हजार लोग होंगे उनके लिए ट्री प्लांट करी जाएगी, जैसे मैंने आपको बताया। और आप रजिस्टर कर सकते हैं छब्बीस से इकतीस के बीच में, बट कंट्रीब्यूशन माना जाएगा एक अक्टूबर से लेकर थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के बीच में ही। यही मैं पहले सोच रहा था कि हमेशा एक महीने का होता है, तो आप रजिस्टर इस टाइम पे कर सकते हैं, बट आप contribute करेंगे किसी भी रिपोजिटरी में एक से इकतीस के बीच में, तभी वो माना जाएगा। अब अगर आप एकदम बिगनर हैं तो आप जो मेरी वाली वीडियो है contribute कैसे करना है इसको जाके देख सकते हैं, इसमें मैंने आपको सब कुछ एक्सप्लेन किया था। बाकी यहाँ पे इन्होंने रिसोर्सेज मेंशन करी है जिनको आप पढ़ सकते हैं। एक और चीज, मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई है github के ऊपर, अगर आपको github समझना हो तो उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। एकदम बिगनर हो तो github को समझ भी सकते हो और contribute करना शुरू भी कर सकते हो उस पर वीडियो को देखने के बाद। सो यार ये बात हो गई बिगनर्स की। अब स्टार्ट कंट्रीब्यूटिंग, यहाँ पे कुछ रिपोजिटरीज हैं, कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जिन पे आप contribute करना शुरू कर सकते हैं github और gitlab पे, और ये शार्पन your skills हैं, इनसे आप पढ़ सकते हैं। ये कुछ रिसोर्सेज हैं जो बिगनर्स के लिए भी है और इंटरमीडिएट लेवल वाले बंदों के लिए भी हैं, तो आप इन्हें पढ़ सकते हैं। कोई डाउट हो, कंप्लीट वीडियो चाहिए हो तभी मुझे बता देना। अब यहाँ पे पुल मर्ज रिक्वेस्ट डिटेल्स हैं। अब ये इंपॉर्टेंट चीजें, कौन सी पुल रिक्वेस्ट मानी जाएंगी, कौन सी मर्ज रिक्वेस्ट मानी जाएंगी, ये सब चीजें आपको समझाता हूँ। तो पहली चीज तो ये कि आपको पुल रिक्वेस्ट करनी है, contribute करना है किसी प्रोजेक्ट में जिसमें hacktoberfest का लेबल हो, कब, फर्स्ट अक्टूबर से लेकर थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के बीच में, तभी वो कंट्रीब्यूशन माना जाएगा hacktoberfest इवेंट के लिए। सेकंड, जो भी रिपोजिटरी फेक होती है, स्पैम वाली होती है, उनमें अगर आप कंट्रीब्यूशन करेंगे तो आपको कंट्रीब्यूशन नहीं माना जाएगा। बाकी अगर आपको पता हो ऐसी कोई रिपोजिटरी है तो यहाँ पे इनको बता भी सकते हैं। सेकंड यार, आपकी पीआर और एमआर स्पैमी नहीं होनी चाहिए, और अगर किसी यूजर की दो या दो से ज्यादा पीआर या एमआर स्पैमी होती है तो उसे डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, आप उन्हीं रिपोजिटरी में contribute करना जिसमें hacktoberfest का टॉपिक लगाओ, रिपोजिटरी ओपन करोगे, इधर साइड में टॉपिक आपको शो हो जाता है, या तो hacktoberfest का टॉपिक हो या तो फिर hacktoberfest एक्सेप्टेड का लेबल हो, इनमें से कोई भी एक चीज हो तभी उस पर्टिकुलर रिपोजिटरी में contribute करना शुरू करना, तभी वो वैलिड रिपोजिटरी मानी जाएगी, तभी आपका कंट्रीब्यूशन भी वैलिड माना जाएगा। थर्ड, जो भी आपकी पुल रिक्वेस्ट या मर्ज रिक्वेस्ट हो वो लेबल नहीं होनी चाहिए इनवैलिड की तरह। अगर इनवैलिड लेबल्ड हो गई तब भी आपका वो कॉन्ट्रीब्यूशन माना नहीं जाएगा। लास्ट पॉइंट, जो भी आपकी पुल रिक्वेस्ट मर्ज हो गई हो किसी भी मेंटेनर की मेन रिपोजिटरी में, तो उसमें या तो hacktoberfest एक्सेप्टेड लेबल लगा हो या तो ओवरऑल अप्रूविंग रिव्यू होना चाहिए। और जब आपकी पुल और मर्ज रिक्वेस्ट ये सारी कंडीशंस को ऊपर वाली फॉलो करती हैं तो सात दिन के रिव्यू पीरियड के बाद वो एक्सेप्ट कर ली जाती हैं। ऐसे आपको चार करनी है। अब स्पैम को रिड्यूस कैसे कर सकते हैं? सिंपल सी चीज है। पहली चीज, एकदम बेसिक कॉन्ट्रीब्यूशन मत करना, लाइक थोड़ा सा ठीक ठाक कॉन्ट्रीब्यूशन होना चाहिए। दूसरा, जो भी स्पैम वाली पीआरएमआर होगी उसमें स्पैम वाला लेबल लगा होगा। और तीसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, आपकी पुल रिक्वेस्ट अप्रूव्ड होनी चाहिए मेंटेनर से, तभी वो मानी जाएगी। अब मेंटेनर्स को क्या करना है, मेंटेनर्स आप कैसे बन सकते हैं, ये सब मैंने आपको पिछली वीडियो में अच्छे से बताया है। इस वाली पर्टिकुलर वीडियो में, इस वाली वीडियो में मेंटेनर्स के बारे में अच्छे से कंडीशंस गिवन थी। पिछली बार जो hacktoberfest 2022 की वेबसाइट थी उसमें, इस बार मेंटेनर्स के बारे में उतने सही से नहीं बताया, बट जो मेन कॉन्सेप्ट है वो मैंने आपको बता दिया। मेंटेनर्स वो होते हैं जो अपने प्रोजेक्ट को लिस्ट डाउन करते हैं जिससे दूसरे लोग उसमें कंट्रीब्यूट करें। I hope आप फर्क समझ गए होंगे कंट्रीब्यूटर्स और मेंटेनर्स का। अब ये सारी चीजें मैंने समझ ली है, अब करना क्या है वो बताते हैं। ये सब मैंने समझ लिए। ऐसे मानो मैं हूं मेंटेनर, आप हैं कंट्रीब्यूटर, तो मेरी एक रिपोजिटरी है जो github पे पड़ी है। अब मुझे उस पर्टिकुलर रिपोजिटरी को hacktoberfest इवेंट के अंदर लाने के लिए पहली चीज क्या करनी है, उसमें hacktoberfest का लेबल लगाना होगा। सबसे पहली चीज, जिससे लोगों को पता चले, आपको पता चले आप कंट्रीब्यूटर हैं कि मेरी ये रिपोजिटरी hacktoberfest में इंक्लूडेड है। सेकंड, मेरी रिपोजिटरी में इशूज का सेक्शन होता है। कुछ इशूज होते हैं जो मैंने क्रिएट करें, कुछ कंट्रीब्यूटर जो होते हैं, जैसे आप लोग मेरी रिपोजिटरी में कंट्रीब्यूट करने आ रहे हैं तो आप भी कुछ इशूज को क्रिएट कर सकते हैं। तो उन इशूज में भी hacktoberfest का लेबल होना चाहिए जिससे लोगों को पता चले कि ये पर्टिकुलर इशू hacktoberfest में है, hacktoberfest के इवेंट के अंदर आता है, इसमें कंट्रीब्यूट करेंगे, इसमें अगर मैं चेंज करूंगा, पुल रिक्वेस्ट को जनरेट करूंगा और फिर मैं मेंटेनर अगर उसको मेंशन करूंगा तो आपका एक कंट्रीब्यूशन काउंट होगा। तो उस पर्टिकुलर इशू में hacktoberfest का लेबल होना चाहिए। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज, मुझे एज ए मेंटेनर अपनी रिपोजिटरी के लिए एक contributing dot M D file add करनी है, जिससे आप एज ए कंट्रीब्यूटर उस contributing dot M D file को देख के पता कर लें कि इस पर्टिकुलर रिपोजिटरी में काम किस चीज पे हो रहा है और आपको करना क्या है। चौथी चीज, जब आप कंट्रीब्यूटर मेरे मेंटेनर वाली एक रिपोजिटरी में कंट्रीब्यूट करेंगे, एक इशू को ठीक करेंगे, पुल रिक्वेस्ट को जनरेट करेंगे, फिर मैं क्या करूंगा, मुझे एक ओवरऑल अप्रूविंग रिव्यू लिखना है और उस पर्टिकुलर आपकी पुल रिक्वेस्ट को hacktoberfest एक्सेप्टेड लेबल के साथ एक्सेप्ट करना है, जिससे एक पुल रिक्वेस्ट आपकी काउंट हो जाए। और लास्ट चीज, अगर मुझे लगे कोई स्पैमी रिक्वेस्ट कर रहा है, कोई फर्जी की पुल रिक्वेस्ट क्रिएट कर रहा है, तो मैं उस पर्टिकुलर पुल रिक्वेस्ट को स्पैम डाल दूंगा, उसमें लेबल डाल दूंगा स्पैम का, या फिर उसमें इनवैलिड का लेबल डाल दूंगा, जिससे hacktoberfest आपके उस पर्टिकुलर कंट्रीब्यूशन को नहीं मानेगा। तो मेन चीज यही है, कंट्रीब्यूशन सही से करना है, स्पैमी रिक्वेस्ट मत करना। और ये पूरा कॉन्सेप्ट है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट चीज है लो और नॉन कोड कॉन्ट्रीब्यूशन। ये क्या होता है कि जैसे मानो कि सिंपल चीज ये कहना चाहते हैं कि कोई ठीक ठाक कंट्रीब्यूशन आपको करना है। अब लो या नॉन कोड कंट्रीब्यूशन क्या होता है कि जैसे मानो कोई डॉक्यूमेंटेशन है github की प्रोफाइल में, github की रिपोजिटरी में कोई डॉक्यूमेंटेशन है, कुछ कंटेंट मैंने लिख के रखा है अपनी github की प्रोफाइल में। अब उसमें एक स्पेलिंग गलत हो गई या कुछ गलत हो गया, आपने उस स्पेलिंग को चेंज कर दिया और पुल रिक्वेस्ट क्रिएट कर दी, तो ये सब लो और नॉन कोड कॉन्ट्रीब्यूशन में आता है। मेन चीज यही है कि उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में कुछ वैल्यू ऐड करो, कुछ सही चेंज करो, स्पेलिंग स्पेलिंग चेंज कर दोगे मतलब ये कॉन्ट्रीब्यूशन माना जाता है, बट ये लो या नॉन कोड कॉन्ट्रीब्यूशन में आता है। बाकी यहाँ पे सारी चीजें गिवन है जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है।
और भी काफी चीजें इनको आप देख सकते हैं। अब रिवॉर्ड मिलेगा कि नहीं ये सब मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया है, कोई भी डाउट हो तो बता देना। टी शर्ट क्यों नहीं ये भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब आपको रिवॉर्ड मिलेगा कैसे, जब आपकी चार पुल रिक्वेस्ट हो जाएंगी तो आपके पास एक नोटिफिकेशन आएगी आपके hacktoberfest प्रोफाइल में, और फिर आपके पास एक ईमेल आएगा होलो पिन की तरफ से अपने रिवॉर्ड्स को क्लेम करने का, और ट्री नेशन की तरफ से भी आपको मेल आएगा जब वो ट्री को प्लांट किया जाएगा। और इस बार स्टिकर्स भी नहीं मिलेंगे, बाकी आप यहाँ से खरीद सकते हैं। अब एक इंपॉर्टेंट चीज है इसमें है do pull merge request made on my own repository count. तो आप अगर अपनी रिपोजिटरी में कंट्रीब्यूशन करेंगे तब भी वो काउंट किया जाएगा। अब ये एक अच्छी चीज है। कंट्रीब्यूटर मतलब क्या है कि मैं कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ किसी github के प्रोजेक्ट में। अब मैं कंट्रीब्यूटर हूँ तो मैं मेंटेनर भी तो बन सकता हूँ। कैसे बनना है? सिंपल, जो मेंटेनर्स के रूल्स हैं उनको फॉलो करना है। कोई भी मेरी github की रिपोजिटरी को जो ऊपर के सारे रूल्स थे, लेबल्स थे, उनको अटैच करके hacktoberfest में ऐड कर सकता हूँ। तो मैं कंट्रीब्यूटर भी बन सकता हूँ अपनी रिपोजिटरी में contribute करके, और मेंटेनर भी हूँ अपनी रिपोजिटरी में वो सारी चीजों को ऐड करके। अगर ध्यान समझोगे तो समझ में आएगा। तो ये कोई अलग अलग लोग नहीं है, एक ही बंदा है जो ये सब कर सकता है। तो उसी में इस क्वेश्चन का आंसर है कि हाँ, आप अगर अपनी रिपोजिटरी को hacktoberfest में ऐड करोगे एज ए मेंटेनर तो आप एज ए कंट्रीब्यूटर अपनी रिपोजिटरी में ही चेंजेस भी कर सकते हो। मैं काफी डीप जा रहा हूँ यार, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। एक ही रिपोजिटरी में आप दो से तीन पुल रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं। इशूज और कमिट्स काउंट नहीं होते हैं। बाकी और भी ये सारे डाउट्स हैं, इनको पढ़ लेना। किसी में भी डाउट है तो कमेंट के पूछ लेना, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, वरना ये वीडियो यार बहुत लंबी हो जाएगी। अब आगे चलते हैं इवेंट्स में। तो इवेंट्स में सारे आपको ग्लोबल इवेंट्स शो हो जाएंगे। आप यहाँ पे क्लिक करके अपना खुद का इवेंट भी क्रिएट कर सकते हैं, लोगों को अपने कॉलेज में गाइड कर सकते हैं hacktoberfest के बारे में, और यहाँ पे क्लिक करके सारे इवेंट्स को देख भी सकते हैं। जो पहला इवेंट है वो आज ही है पांच अक्टूबर को, तो उसे भी आप चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ से इवेंट किट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसमें सारी चीजें होंगी जो आपको मदद करेंगी hacktoberfest को प्रमोट करने के लिए। और कैसे आपको ऑर्गेनाइज करना है hacktoberfest इवेंट को, I think ये बहुत ही कम लोग करेंगे, तो इसको आप पढ़ लीजिएगा। सिंपल सिंपल चीजें, बट सारी चीजें गिवन है कैसे आप प्रमोट करेंगे hacktoberfest को अपने कॉलेज या ऑनलाइन, जैसे आपको ठीक लगे। तो ये मेन चीज थी इवेंट्स की। अब बात करते हैं डोनेट की। तो आप किसी भी प्रोजेक्ट में फाइनेंशियल सपोर्ट भी कर सकते हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इसको चेकआउट कर लेना। अबाउट सेक्शन वैसे भी हम लोगों ने एक्सप्लोर कर लिया है। लास्ट सेक्शन है डिस्कॉर्ड वाला, तो आप डिस्कॉर्ड कम्युनिटी को भी ज्वाइन कर लीजिएगा hacktoberfest की। उसके साथ साथ आप Btech Commerce Wallah का टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट हो तो पूछ सकते हैं, कमेंट कर देना, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। और यहाँ पे स्टार्ट हैकिंग पर क्लिक करना, जहां भी आप contribute करते हो, जैसे मैं github पे करता हूँ तो इनिशिएट पर क्लिक करूंगा और साइन अप करूंगा इस बार वाले hacktoberfest में। इसमें सिंपली आपको साइन इन करना पड़ेगा अपने github अकाउंट से और बस ये ऑथराइज हो जाएगा। और यहाँ आप देख सकते हैं हेलो आयुष पांडे लिख के आ गया, मेरी प्रोफाइल शो होने लगी। अब आप कैसे पार्टिसिपेट करेंगे, कंट्रीब्यूटर बन सकते हैं, मेंटेनर बन सकते हैं, इवेंट ऑर्गेनाइजर बन सकते हैं, ये सारी चीजें। मेंटेनर की और भी डिटेल में पिछली बार hacktoberfest में बताया था, तो अगर आपको मेंटेनर के बारे में डिटेल में जानना हो तो इस वीडियो को जाके देख लेना। इसमें मेंटेनर के बारे में सारी चीजें मैंने बताई है, ठीक है। तो जैसे मानो मैं इन दोनों को सिलेक्ट करता हूँ, एक्सपीरियंस लेवल क्या है, एक्सपीरियंस को सिलेक्ट करूंगा, contribute किसमें करना है, कोड नॉन कोड, तो ट्राई करना कोड में करना, बाकी नॉन कोड में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्टूडेंट हो कि नहीं यस कर देना, ये सब अपने हिसाब से कर सकते हो। मैं अभी कुछ भी सेलेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। कंट्री में इंडिया सेलेक्ट कर लेना। अब यहाँ से इन सबसे मेल आएगा तो डोंट ईमेल मी सेलेक्ट कर लेना, जो भी आपको चाहिए हो। और फिर रूल्स एंड टर्म्स को सेलेक्ट करके रजिस्टर पर क्लिक कर देना। ऐसे आप रजिस्टर्ड हो जाएंगे hacktoberfest में और फिर आपके पास सारे मेल आएंगे। आपकी प्रोफाइल में आपको शो होगा कितने पुल रिक्वेस्ट किए हैं, कितनी मर्ज रिक्वेस्ट आपने करी है, सब कुछ आपको शो होगा। जैसे आप देख सकते हैं अभी मेरी प्रोग्रेस जीरो है, चार करनी है हम लोग को पूरे महीने में। कैसे contribute करना है इस वीडियो मैंने बताया, इसको आके देख सकते हो। बाकी कोई और वीडियो चाहिए हो hacktoberfest में तो मुझे कमेंट करके बता देना। ये अपनी short and to the point best video थी, I hope आपको पसंद आई होगी। इसके बाद भी कोई डाउट हो तो कमेंट करके बता देना। सारी वीडियोस की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, चेक कर लेना। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं।